Hello friends, welcome to Trend Stocks once again today. BATA INDIA के अंदर देखिए रिजल्ट्स आए हैं 3 नवंबर 2021 को एंड इस कंपनी ने लॉस से अब प्रॉफिट में आके दिखाया है। यहाँ पर तकरीबन आप कह सकते हैं 70 टू 71 करोड़ का लॉस था पिछले क्वार्टर में, वो लॉस अब कन्वर्ट हो गया है 37 करोड़ के प्रॉफिट में। तो ये वो इंडस्ट्री है, देखिए वो ब्रांड है जो कोरोना की वजह से, कोविड की वजह से बहुत ही ज्यादा बैडली इंपैक्टेड थी and just because of this thing कि एक वर्क फ्रॉम होम का कल्चर पिछले 18 महीनों से बहुत जोरदार तरीके से प्रिवेल कर रहा है हिंदुस्तान में, हालाँकि ऑल ओवर ग्लोब में। एंड ये जो ब्रांड है देखिए सबसे ज्यादा कॉर्पोरेट वर्ल्ड के अंदर इनके प्रोडक्ट्स की डिमांड होती है। जितना ज्यादा आप ऑफिस जाएँगे, जितना ज्यादा आप मीटिंग्स के लिए जाएँगे, उतने ज्यादा इनके प्रोडक्ट्स आप यूज होते हुए देखेंगे। लेकिन कंपनी ने जो एक्सपेंशंस हैं वो भी पुरजोर तरीके से करे हैं इन 18 महीनों में। साथ ही में अपनी ई कॉमर्स चेन को बहुत ज्यादा सॉलिडिफाई किया है और सबसे बड़ी बात कि सिर्फ मेट्रो सिटीज में ना होके इन्होंने अपनी जो पहुँच है, जो रीच है, वो tier two, tier three, tier four cities तक बढ़ाई है। तो आपको छोटे शहरों में भी BATA के शोरूम्स बहुत एक्सक्लूसिवली ओपन होते हुए दिखाई दे रहे हैं। साथ ही में इन्होंने अपनी जो प्रोडक्ट रेंज है उसके अंदर भी एक्सपेंशन किया है। सिर्फ शूज तक ही ये ब्रांड अब सीमित नहीं रह गई है, इनके अलावा भी, इसके अलावा भी बहुत सारे प्रोडक्ट्स हैं इन्होंने अपनी पोर्टफोलियो में ऐड करे हैं। तो उन्हीं सबका रिजल्ट है देखिए। साथ ही में देखिए जो बेसिकली लॉकडाउन खत्म होके अब ओपन हो रही है इकोनॉमी धीरे धीरे, वो सीधा इंपैक्ट डाल रही है इनकी सेल्स के ऊपर and as because of that top line बहुत शानदार आती हुई दिखाई दी है। इसके अंदर अभी भी उन रिजल्ट्स का असर रह सकता है। एक बहुत अच्छी फॉर्मेशन है, वो मैं आपको दोनों ही शॉर्टर टाइम फ्रेम पर as well as daily charts पर समझाने की कोशिश करता हूं। सबसे पहले आप ये देखिए लास्ट ट्रेडिंग सेशन पर किस तरीके के स्टैट्स रहे हैं। तकरीबन आप ये कह सकते हैं एक परसेंट की तेजी के साथ में यहां पर लास्ट ट्रेडेड प्राइस दिखा रहा है 2050 का। इसका जो डे हाई है वो है देखिए 2065 का। Day high in the sense ये मुहूर्त ट्रेडिंग का हाई है, तो उस एक घंटे में 2065 तक ये पहुंचा एंड क्लोजिंग जो दी है वो 2043 के आसपास दी है, यानी कि यहां पर भी प्रॉफिट बुकिंग आपको देखने को मिली है ट्रेडिंग सेशन एंड होते होते कल आ, के दिन। अब यहां पर अगर आप देखेंगे तो इसका 52 वीक हाई जो है वो एक्चुअली में 2212 रुपए के आसपास है, 20 अक्टूबर 2021 का पिछले महीने इसने लगाया था। एंड 52 वीक लो जो है वो है 19 अप्रैल इसी साल 2021 का बारह रुपए का, 1264 के आसपास का। कल की परसेंटेज जो डिलीवरी देख रहे हैं तो तकरीबन 26 परसेंट यहां पर आपको दिखाई दे जाएँगी। ये डेटा यहां पर एनएससी की वेबसाइट से आता हुआ दिखाई दे रहा है। अब मैं आपको इसके चार्ट्स दिखाता हूं। सबसे पहले यहां पर समझने की कोशिश करेंगे किस तरीके का चार्ट फॉर्मेशन है। तो अगर आप ये देखते हैं एग्जैक्टली इसने एक बहुत अच्छे बेसिकली पैटर्न फॉलो कर रखा है एंड ये जो इसका 50 डेज का एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज है ये एक स्ट्रॉन्ग डायनामिक सपोर्ट है इस स्टॉक के लिए। यानी कि जिस तरीके से देखिए ये स्टॉक ऊपर की तरफ जा रहा है, वहां पर करेक्ट होता है, तो कहीं ना कहीं ये वो लेवल्स होते हैं जहां पर आकर ये वापस से बाउंस बैक हो जाता है और अपनी ऊपर की जर्नी को यानी कि बुल ट्रेंड को वापस से रिज्यूम कर लेता है। हाल ही में देखिए इसने ये है वो 20 तारीख वाले हाई जो हमने देखा था 2200 के आसपास के, वहां से इसने काफी ज्यादा करेक्शन दिखाया है, लेकिन 50 दिन के एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज से कहीं ऊपर इसने अपनी उस गिरावट को थाम लिया है जो तकरीबन आप कह सकते हैं 1950 के लेवल पर थी। तो 1950 डेली चार्ट्स के ऊपर हम लोग देख रहे हैं, डेली चार्ट्स के ऊपर एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट की तरीके से रिएक्ट करेगा आने वाले टाइम में, और ये रैली जो है देखिए यहां पर वापस से रिज्यूम होती हुई नजर आ रही है, ये चीज यहां पर दिखाई दे रही है। एंड ये मुझे ऐसा लगता है कि आने वाले ट्रेडिंग सेशन में आपको काफी अच्छे लेवल्स दिखा सकता है एंड प्रीवियस रेजिस्टेंस जो है वो ब्रेक होने के चांसेस काफी ज्यादा हो जाएंगे। आरएसआई की बात करें, आरएसआई 60 प्लस के लेवल पर आ चुका है, पहुंच चुका है 60 प्लस के लेवल पर, तो यहां से भी एक पॉजिटिव इंडिकेशन मिल रहा है। अब अगर इसके अंदर वॉल्यूम्स बन जाते हैं, देखिए बड़े यहां पर वॉल्यूम्स आ जाते हैं, तो डेफिनेटली फिर आपको एक ब्रेकआउट वाली सिचुएशन आती हुई दिखाई दे जाएगी। लेकिन हम लोग ज्यादा और अच्छी तरीके से इसको एनालाइज करेंगे अगर हम लोग इसके शॉर्टर टाइम फ्रेम के चार्ट को देखते हैं, जो कि 15 मिनट का चार्ट स्ट्रक्चर है। तो 15 मिनट के चार्ट स्ट्रक्चर पर आप देखिए ये वो बेसिकली डेट है ट्वेंटी ऑफ अक्टूबर, जब इसने अपने प्रीवियस यानी कि करंट के जो 52 वीक हाई हैं बाईस सौ रुपए के आसपास वो बनाए थे, वहां से लगातार इस स्टॉक ने गिरावट दिखाई और ये लेवल पर आकर वो गिरावट रुकी है जो तकरीबन आप कह सकते हैं 1950 की है, जो हम वहां पर अभी देख भी रहे थे। उसके बाद से बहुत स्लोली मूव कर रहा है 15 मिनट के चार्ट स्ट्रक्चर पर अगर आप देखेंगे, लेकिन एक इंडिकेशन जो है वो बहुत पॉजिटिव है और वो ये है कि देखिए ये एक ऐसे लेवल पर आकर सपोर्ट ले रहा है जो प्रीवियसली इसके लिए एक रेजिस्टेंस का भी काम कर रहे थे एंड प्रीवियसली इसके लिए एक सपोर्ट का भी काम कर रहे थे। ये देखिए लाइन में जो मार्क कर रहा हूं फ्री हैंड, ये वो लाइन है लेवल से 2020 के। तो इंट्राडे में आपको स्टॉप लॉस मिल रहा है 2020 का, 2020 का आपका स्टॉप लॉस है इंट्राडे के अंदर। और ये जो लेवल्स हैं, ये जो करंट लेवल्स है जहां पर आकर ये रेजिस्टेंस फेस कर रहा है एक्चुअली, जहां से ऊपर इसने क्लोजिंग नहीं दी है, वो है 2050 के। अब अगर अगले दिन यानी कि मंडे के ट्रेडिंग सेशन में ये जो लास्ट की 15 मिनट की कैंडल आप देख रहे हैं, जो ग्रीन कैंडल है, ये रिज्यूम होती है, यानी कि इसके ऊपर प्राइस खुल जाता है, तो आप यकीन मानिए फिर इंट्राडे के अंदर आपको काफी अच्छे लेवल देखने को मिल सकते हैं, क्योंकि अगला जो रेजिस्टेंस आ रहा है इसके लिए वो मैं आपको बता देता हूं, वो आ रहा है यहां पर 2100 के ऊपर, यानी कि 2100 रुपीज के ऊपर यहां पर अगला रेजिस्टेंस है। तो इजीली ये इन TARGETS तक पहुंचता हुआ दिखाई दे सकता है, यानी कि जो धीमी गति से ये आगे बढ़ रहा था, इस बार अगर ये लेवल क्रॉस होते हैं तो ये काफी तेजी से आगे जा सकता है, यानी कि 50 रुपीज का मूव आप इसके अंदर बहुत जल्दी इंट्राडे में देख सकते हैं।
तो इंट्राडे के जो TARGETS निकल के आ रहे हैं वो पहला TARGET आपके सामने 2100 रुपीस के आसपास रहेगा, ये होगा TARGET वन। TARGET वन जैसे हिट होगा, यहां पर एक सप्लाई जोन है देखिए, और ये सप्लाई जोन की वजह से वापस से नीचे आ सकता है, लेकिन फिर जब ये रिटेस्ट करेगा तब इसके अंदर स्ट्रेंथ होगी आरएसआई के हिसाब से, तो डेफिनेटली इसको भी क्रॉस कर सकता है। तो फिलहाल अगर आप देखें चार्ट्स के हिसाब से करंट मार्केट प्राइस 20150 का है, यह है करंट मार्केट प्राइस। यहां से बिल्कुल देखिए इसके अंदर बाइंग की अपॉर्चुनिटी ढूंढी जा सकती है। स्टॉप लॉस 2020 का रहेगा और पहला TARGET 2100 का रहने वाला है इसके हिसाब से। इसके बाद जैसे ये ऊपर निकलेगा तो इसके अंदर देखिए स्ट्रेंथ डिपेंड करेगी कि स्ट्रेंथ कितनी है, और वहीं से ये चीज डिफाइन हो पाएगी कि देखिए 2200 के जो TARGET है वो ब्रेक कर पाता है या फिर नहीं, जो एक्चुअली में इसके प्रीवियस 52 वीक हाई है जो इसने ट्वेंटिएथ ऑफ अक्टूबर को लगाए थे। Twentieth of October, yes exactly twentieth of October को लगाए थे। तो यहां पर चार्ट पैटर्न बहुत अच्छा है, इंट्राडे में भी इसके अंदर आप बिल्कुल प्ले कर सकते हैं आने वाले ट्रेडिंग सेशन पर ये स्टॉप लॉस लगा के, और अगर आप थोड़ा सा टाइम देते हैं तो आपको बेसिकली यहां पर काफी बड़े लेवल्स देखने को मिल सकते हैं, क्योंकि बाईस सौ रुपए का लेवल काफी अच्छी तरीके से ये अब होल्ड करेगा और उसके ऊपर निकलने की पूरी पूरी कोशिश करेगा। दूसरा इंपॉर्टेंट बात क्या है कि अगर आप पोजिशनली इसके अंदर, अ, बेसिकली होल्ड करना चाहते हैं इस स्टॉक को, तो आपका स्टॉप लॉस रहेगा 1950 का। अगर आप पोजिशनली होल्ड कर रहे हैं तो आपका स्टॉप लॉस 1950 का रहेगा। अगर आप इंट्राडे में प्ले करना चाहते हैं तो इसका स्टॉप लॉस 2020 का रहेगा। ये चीज आपको ध्यान, दिमाग में रखनी है और इस तरीके से आप यहां पर कोई भी पोजीशंस बना सकते हैं BATA INDIA के अंदर। तो ये ऑल ओवर एक होलिस्टिक व्यू है BATA INDIA में results as well as technical charts को कंबाइन करते हुए जो best possible data and levels आते हुए दिखाई दे रहे हैं वो मैंने यहां पर डिफाइन करने की कोशिश करी है। आई होप ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी और अगर अच्छी लगी है तो प्लीज लाइक करके जरूर जाइएगा, साथ ही में शेयर भी जरूर कीजिएगा अपने ग्रुप्स के अंदर। और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब करें, बराबर में दिया बेल आइकन जरूर दबा दें जिससे आप मेरी कोई भी वीडियो की नोटिफिकेशन मिस ना कर पाए। मिलता हूं आपसे बहुत जल्द अगले वीडियो में। Thank you, bye bye.